क्या बंधन बैंक का शेयर तेजी से ऊपर जाने की तैयारी कर रहा है या फिर वैसे ही कुछ बोर करेगा जैसा वो करता आ रहा है? अगर बंधन बैंक के परफॉर्मेंस को देखें तो एक अंडर परफॉर्मर रहा है, उसने निफ्टी से भी अंडर परफॉर्म किया है और अपने इंडस्ट्री से भी अंडर परफॉर्म किया। इसने ऑल टाइम हाई बनाया था दोस्तों अगस्त 2018 में और वो था 724.85 का, और उसके बाद में मासिव डाउन ट्रेंडिंग मूव की शुरुआत हुई और इसने एक ऑल टाइम लो बनाया मार्च 2020 में और वो था 149.54। इस तरह से इस स्टॉक में एक मासिव डाउन देखा गया और वो था 79.39% की एक बहुत बड़ी गिरावट, कैपिटल का इरोशन। लेकिन इसने जो लो बनाया उस लो को अभी तक पिछले चार साल में उसने नहीं तोड़ा है। लेकिन फिर रिटर्न भी अच्छा नहीं दिया है। अगर इस स्टॉक के चार साल के रिटर्न को देखें तो करीब 27-28% का रिटर्न दिया है और रिसेंट टाइम में दोस्तों 11% की वर्टिकल गिरावट है। तो क्या ये जो गिरावट है वर्टिकल गिरावट, ये एक हेल्दी गिरावट हो सकती है? क्या बंधन बैंक के शेयर में ट्रेंड रिवर्सल की संभावना है? प्राइस एक्शन किस ओर इशारा कर रहे हैं? इस वीडियो में हम इन सारी बातों की चर्चा करेंगे। मैं d k sinha आप सभी का स्वागत करता हूं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर दीजिए नोटिफिकेशन के लिए, ताकि आप हमेशा अपडेटेड रहें। अगर अभी तक आपने इस चैनल की मेंबरशिप को ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन बटन पे क्लिक करें या उसका भी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दिया गया है। तो चलिए बंधन बैंक शेयर के ब्रॉड फंडामेंटल्स को देखते हैं और उसके बाद प्राइस चार्ट में उसकी multiple time frame technical analysis करके संभावनाओं को जानेंगे कि क्या ये स्टॉक बाइंग की अपॉर्चुनिटी दे रहा है या हमें अभी इंतजार करना चाहिए। दो क्वेश्चंस बड़े इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। क्या बंधन बैंक का फंडामेंटल्स इंप्रूव हो रहा है? नंबर टू, क्या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस इस स्टॉक में बाई कर रहे हैं? तो अगर हम पायस्ट्रोकी स्कोर को देखें तो इसका पायस्ट्रोकी स्कोर सटनली इंप्रूव हुआ है। Quarter four last financial year में दो से पांच पे पहुंच गया और उसके बाद वो मेंटेन रहा पांच पर। तो यस, फंडामेंटल्स इंप्रूव होते हुए नजर आ रहे हैं। अगर इंस्टीट्यूशनल बाइंग की बात करें तो फिलहाल तो दोस्तों फॉरेन इंस्टीट्यूशनल investors या एफपीआई में एंड म्यूचुअल फंड में पिछले रिपोर्टिंग क्वार्टर में बाइंग नहीं आई है, रादर उन्होंने सेल किया है। लेकिन जब ट्रेंड रिवर्सल होता है तो हो सकता है कि अगले क्वार्टर में हम एक संभावना देख सकते हैं कि इस स्टॉक में म्यूचुअल फंड में बाइंग आ सकती है। तो बंधन बैंक के शेयर ने परफॉर्मेंस क्यों खराब दिखाया? हमेशा याद रखिएगा दोस्तों कि stock market जो है वो कहीं ना कहीं अर्निंग्स का गुलाम है, और बंधन बैंक के पिछले पांच साल की अर्निंग को देखें तो नेगेटिव ग्रोथ है, 1.3% से अर्निंग में डिप देखा गया है, जबकि इसी पीरियड में इंडस्ट्री ने 41.9% का ग्रोथ दर्ज किया। लेकिन पिछले एक साल के दौरान over the past one year इसकी अर्निंग ग्रोथ में इंप्रूवमेंट नजर आया है और वो बढ़ी है 26.7% से, जो इंडस्ट्री से स्लाइटली बेटर। जब हम स्टॉक में निवेश करते हैं तो भविष्य में इसका एस्टिमेटेड ग्रोथ क्या हो सकता है, इसको समझना अत्यंत आवश्यक है। तो बंधन बैंक की जो अर्निंग है वो एस्टिमेटेड है कि 23.6% से ग्रो होने की संभावना है, जबकि इंडस्ट्री का जो फोरकास्ट है वो सिर्फ 8.8% का है। तो आने वाले दिनों में बंधन बैंक शायद बेहतर परफॉर्म कर सकता है। और वहीं रेवेन्यू ग्रोथ की बात करें तो वो भी फोरकास्ट है कि 24.6% से ये बढ़ सकती है, जो इंडस्ट्री से बेहतर फोरकास्ट है। तो बंधन बैंक का शेयर कहीं महंगा तो नहीं है, एक्सपेंसिव तो नहीं है। तो इसके वैल्यूएशन को चेक करते हैं। तो करंट मार्केट प्राइस पे अगर हम इसे इंट्रिंसिक वैल्यू या फेयर वैल्यू प्राइस से कंपेयर करें तो ये 10.1% अंडर वैल्यूड स्टॉक है, तो वैल्यूएशन में ये अच्छा नजर आ रहा है। वहीं अगर उसके दूसरे वैल्यूएशन मैट्रिक्स को देखें, प्राइस टू बुक रेशियो को, तो वो है 1.5, जो इंडस्ट्री के एट पार है। बंधन बैंक का पीई रेशियो जो है वो है 12.5। और अभी हम लोगों ने चेक किया दोस्तों कि इसका जो अर्निंग का ग्रोथ फोरकास्ट है वो है 23.6%। तो इसका पेग रेशियो क्या हुआ दोस्तों? इसका पेग रेशियो हुआ 0.52। तो ये स्टॉक वैल्यूएशन में तो अंडर वैल्यूड नजर आ रहा है। अब थोड़ा सा रिस्क की बात कर लेते हैं। तो बंधन बैंक का असेट लेवल बोलें या उसकी लायबिलिटीज बोलें या लोन के लेवल को बोलें और डिपॉजिट्स रेशियो की बात करें तो यहाँ पे कोई कंसर्न नहीं है। कंसर्न का एरिया है कि बैड लोन्स के लिए जो अलाउंस है वो काफी लो है और बैड लोन्स काफी अधिक है, जो करीब 3.8% है। अब हमारे सोने पे सुहागा सेगमेंट में इसके डिविडेंड यील्ड को चेक करेंगे तो इसका करंट डिविडेंड यील्ड जो है वो 0.8% है, लेकिन फोरकास्ट जो है, एस्टिमेट है कि भविष्य में ये बढ़ के 1.9% हो सकता है। तो जब हम किसी स्टॉक में निवेश करते हैं तो ये एडिशनल बेनिफिट जो है जिसे हम सोने पे सुहागा बोलते हैं।
तो चलिए बढ़ते हैं प्राइस चार्ट के ऊपर में और बंधन बैंक के शेयर की multiple time frame technical analysis करते हैं। मैं आपको प्राइस एक्शन समझाने की कोशिश करूंगा और क्या इसमें अभी बाई करना चाहिए या अभी हमें इंतजार करना चाहिए, ये सारी संभावनाओं के बारे में चर्चा करें। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा। ये बंधन बैंक के शेयर का मंथली प्राइस चार्ट है दोस्तों, और ये करंटली ट्रेड हो रहा है 189.1 पर, जब मैं ये लाइव मार्केट में थर्ड अक्टूबर को इसकी एनालिसिस कर रहा हूं। यहां देखिए इसने ऑल टाइम हाई बनाया 724.85 का और ये ऑल टाइम लो इसने बनाया 149.54 का। तो इस तरह से 79.37% का ये मासिव ड्रॉडाउन था, कैपिटल में इरोजन हुआ। अगर हम करंट मंथ में देखें तो करंट मंथ में भी ये स्टॉक 4.8% की गिरावट के साथ में ट्रेड हो रहा है। लेकिन अगर प्राइस एक्शन को हम समझते हैं तो यहां इसने एक बेस बनाया और ये एक डबल बॉटम जैसा फॉर्मेशन है, लेकिन अभी तक कोई रिवर्सल चार्ट पैटर्न का मंथली चार्ट में ब्रेकआउट नजर नहीं आ रहा। तो एक तो रेफरेंस पॉइंट हो सकता है कि कब इसमें बाइंग की अपॉर्चुनिटी आएगी। ये देखिए काउंटर ट्रेंड लाइन प्राइस का रेजिस्टेंस है, प्राइस का रेजिस्टेंस है और प्राइस का रेजिस्टेंस है। तो अगर रिकवर करके इस काउंटर ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट होता है और अगर वो ब्रेकआउट डिसाइसिव होता है, वॉल्यूम में सर्ज होता है, तब एक बाइंग की अपॉर्चुनिटी हम इसमें देख सकते हैं। अब बढ़ते हैं वीकली प्राइस चार्ट में। तो वीकली प्राइस चार्ट में हम क्या देख रहे हैं कि एक राइजिंग प्राइस चैनल में ये ट्रेड हो रहा है। ये देखिए प्राइस का सपोर्ट है और प्राइस करंटली जो है वर्टिकल फॉल जो हुआ है रिसेंट टाइम में, तो वो सपोर्ट के पास में ट्रेड होती हुई नजर आई है। यहां पे देखिए प्राइस का मल्टीपल रेजिस्टेंस था और ये प्राइस का मल्टीपल सपोर्ट है। तो हॉरिजॉन्टल लाइन खींची गई है तो उसके हिसाब से ये अब डिमांड एरिया में पहुंच रहा है। इसमें बाइंग आने की संभावना नजर आ रही है क्योंकि ये लोअर फाइबर पर है राइजिंग प्राइस चैनल पे, और पहले भी यहां सपोर्ट था और उसके पहले ये रेजिस्टेंस का लेवल था। तो एक तो संभावना ये नजर आ रही है। अब डेली प्राइस चार्ट में चलते हैं। तो डेली प्राइस चार्ट में हम क्या देखते हैं, ये जो वर्टिकल फॉल है, यूजुअली वर्टिकल फॉल जब भी होते हैं तो वो सस्टेन नहीं करते। यहां पे देखिए वर्टिकल फॉल हुआ, प्राइस में रिकवरी आ गई। इसके अलावा इंपॉर्टेंट है ये प्राइस का सपोर्ट है, प्राइस का सपोर्ट है और प्राइस ये सपोर्ट के प्राइस में ट्रेड हो रही है। इसके अलावा हम क्या देख सकते हैं, यहाँ पे एक गैप डाउन ओपनिंग है और ये एक गैप डाउन ओपनिंग है। इसका मतलब बैक टू बैक हमें गैप्स नजर आ रहे हैं। तो हो सकता है कि मार्केट जब कल खुले यानी फोर्थ अक्टूबर को जब मार्केट खुले तो इसमें गैप डाउन ओपनिंग हो सकती है और वो एग्जॉशन गैप का फॉर्मेशन हो सकता है और बाइंग आ सकती है। तो ये तो संभावना है जब तक बाइंग नहीं आती है, क्योंकि करंटली प्राइस जो है S M A two thirty three, S M A two hundred and सारे क्रिटिकल मूविंग एवरेजेस के नीचे में ट्रेड कर रही है। लेकिन जब प्राइस अभी गिर रही है तो वॉल्यूम में कोई बहुत ज्यादा पार्टिसिपेशन नजर नहीं आ रहा। इसका मतलब एक्सटेंट ऑफ पार्टिसिपेशन गिरते वक्त में कम है। अगर हम मोमेंटम इंडिकेटर को देखें तो अगर इस लेवल से इस लेवल को कंपेयर करें तो हमें क्या नजर आ रहा है कि कहीं ना कहीं मोमेंटम में लॉस ज्यादा हुआ है, तो इसका मतलब मोमेंटम डिस्क्रिपेंसी हम देख सकते हैं। तो एक संभावना यह है कि मोमेंटम डिस्क्रिपेंसी नजर आ रही है आरएसआई के ऊपर में। और अगर स्टोकास्टिक की बात करें तो ओवर सोल्ड टेरिटरी में ये पहुंच चुका है, तो प्राइस जो है डाउन साइड में काफी ज्यादा ओवर एक्सटेंडेड नजर आ रही है। तो अब अगर एक रफ, रफ लेवल को देखें, रफ लेवल क्या हो, हो सकता है कि यहां पर देखिए ये डाउन ट्रेंडिंग मूव में था, इसने डबल बॉटम बनाया और डबल बॉटम का ये अपेक्स था, इसका यहाँ ब्रेकआउट हुआ और प्राइस ने थ्रोबैक किया और फिर प्राइस ऊपर गई। तो रिवर्सल चार्ट पैटर्न जैसे जब डबल बॉटम बोलते हैं उसका ब्रेकआउट हो चुका है। ओनली प्रॉब्लम है कि फॉलो थ्रू ठीक से नहीं हो रहा है, तो प्राइस फिर से इस लेवल पे आई है और ये डिमांड एरिया हो सकता है। लेकिन इसको फिर से एक बार एनालाइज करना पड़ेगा और वो कब एनालाइज करना पड़ेगा मैं आपको एक ट्रेंड लाइन खींच के दिखाता हूं। ये आप देखिए, यहां मैं ट्रेंड लाइन खींच रहा हूं, इसको ध्यान से देखिएगा। ये ट्रेंड लाइन बड़ी सिग्निफिकेंट ट्रेंड लाइन है। क्यों सिग्निफिकेंट है? क्योंकि ये प्राइस का रेजिस्टेंस है, प्राइस का रेजिस्टेंस है, प्राइस का रेजिस्टेंस है, ये प्राइस का सपोर्ट है, सपोर्ट है। तो एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल का फॉर्मेशन हो। अगर इस सिमेट्रिकल ट्रायंगल का ब्रेकआउट होता है, सिमेट्रिकल ट्रायंगल के फॉर्मेशन जब भी होंगे, ट्रेडिंग रेंज जो है वो नैरो होती चली जाएगी। ये देखिए कितनी बड़ी ट्रेडिंग रेंज थी, फिर ये छोटी हो गई ट्रेडिंग रेंज, अब ये और छोटी होने की संभावना है। अगर इसका ब्रेकआउट हुआ तो प्राइस में अपसाइड मोमेंटम डेवलप होगा, लेकिन अगर ब्रेकडाउन हुआ, अगर 183.6 के नीचे में कोई कैंडल क्लोज हो गई और उसका फॉलो थ्रू हुआ तो फिर गिरावट भी दर्ज की जा सकती है। तो आज की इस कॉम्प्रहेंसिव एनालिसिस का कंक्लूजन क्या निकलता है? कंक्लूजन ये निकलता है दोस्तों कि स्टॉक का वैल्यूएशन तो अच्छा है, फ्यूचर में ग्रोथ की संभावना भी अच्छी है, तो फंडामेंटल्स हमें यह बताते हैं कि ये स्टॉक एक अच्छा स्टॉक नजर आ रहा है जिसमें बाइंग की अपॉर्चुनिटी आ सकती है। अब technical analysis हमें बताते हैं कि कब इसे बाई करना चाहिए। तो technical analysis के अनुसार फिलहाल बाइंग की अपॉर्चुनिटी नजर नहीं आ रही, लेकिन बाइंग की अपॉर्चुनिटी आने की संभावना को हम रूल आउट नहीं कर सकते हैं। तो हमें क्या करना चाहिए, जो काउंटर ट्रेंड लाइन हमने खींची है उसके ऊपर में एक अलर्ट सेट करना है। जब उसका डिसाइसिव ब्रेकआउट हो जाएगा तो फिर से एनालिसिस करके देखना होगा कि क्या इसमें हेल्दी ब्रेकआउट हुआ है, और हेल्दी ब्रेकआउट हुआ है तो वैल्यू जोन में जब मोमेंटम डेवलप होगा तब बाई करने से एक लॉन्ग पोजिशनल व्यू इसमें लिया जा सकता है। तो आपका क्या ओपिनियन है बंधन बैंक के शेयर के बारे में? इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में आपके कमेंट्स का हमें इंतजार होगा। देखने के लिए धन्यवाद। फिर मिलेंगे दोस्तों अतिशीघ्र।